हेलो साथियों, कैसे हो सभी लोग? गुड इवनिंग है आप सभी को। एक बार फटाफट से जुड़ जाइएगा। तो मेरे सभी साथी जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको मेरी आवाज आ रही होगी। एक बार फटाफट से सेशन से जुड़ जाइएगा और उसके बाद सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दूसरे साथियों के बीच में। तो गुड इवनिंग है सभी साथियों को। जैसा कि आप सभी को मालूम है, ये क्लास जो है आप लोगों की एक रिवीजन क्लास है, तो हम इसको एक रिवीजन क्लास की तरह लेंगे, ठीक है। मतलब इसमें हम सारे क्वेश्चन और आंसर को करेंगे। ये आप लोगों का रिवीजन है पूरे सितंबर का। तो सितंबर से रिलेटेड जो साढ़े तीन सौ क्वेश्चन है वो आप लोगों के मैं यहाँ पे कवर करवा दूंगा, तो आपको फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी समझने में, सुनने में। और सुनकर के चीजें हमारी जल्दी याद होती हैं, तो उस सभी चीजों के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पे क्या है बताने वाला हूं। तो जस्ट एक ये रिवीजन क्लास है, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। सेशन को शुरू करता हूं छह बजे, ग्यारह बजे, दो बजे, नौ बजे, ये टाइम टेबल है आप लोगों का। बात करते हैं प्लस कोर्स की। इकोनॉमिक्स का बैच चल रहा है सुबह ग्यारह बजे, तो डेली सुबह ग्यारह बजे मैं आप लोगों को कंप्लीट कोर्स कराता हूं, ध्यान रखिएगा। कितने बजे? सुबह ग्यारह बजे। Unacademy की ऐप पर होता है प्लस कोर्स। कोड है आप लोगों का दोस्तों जी सी टेन, जिसको आप यूज कर सकते हैं। और ये कंप्लीट इकोनॉमिक्स का बैच है, आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। उसमें आप क्या कर सकते हैं कि एक महीने से लेकर के चौबीस महीने तक का सब्सक्रिप्शन आप लोगों का अवेलेबल है, जिसमें साथियों जी सी टेन कोड को आप यूज कर सकते हैं दस परसेंट डिस्काउंट के लिए, याद रखेंगे। और कुछ कॉइन्स आपके लग जाते हैं तो डिस्काउंट आपका बढ़ जाता है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो इसके अंदर आप लोगों को सभी लाइव क्लासेस मिलती हैं, टेस्ट सीरीज मिलती है, डाउट क्लियरिंग सेशन मिलता है। और यहां पर आप लोगों का ये, अगर आपको सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेना है तो पहली, दूसरी और तीसरी रैंक वाले को मेरे साथियों किसमें जो कॉम्बैट हमारा होता है SSC कॉम्बैट, चालीस क्वेश्चन होते हैं, पचास मिनट होते हैं, एवरी संडे बारह बजे ये आप लोगों को मिलता है। पहली, दूसरी, तीसरी रैंक वालों को सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आप लोगों का, कोई भी अमाउंट आपको नहीं देनी पड़ेगी। बाकी चार से दस आप लोगों की पिछहत्तर परसेंट स्कॉलरशिप है, तो ये स्कॉलरशिप टेस्ट है आप लोगों का, आप इससे भी कर सकते हैं। कोड आपका जे टी जी सी टेन है नए बच्चों के लिए। चलिएगा सेशन को शुरू करते हैं, काफी सारी चीजें पढ़ेंगे, ठीक है, और मेरे साथ में सभी लोग आंसर करते जाएंगे। दोस्तों पहला क्वेश्चन आप लोगों का आएगा यहां पर, ए आर ई ए एस आप लोगों का जो हमारा मेरे दोस्तों ये एक संगठन है, एसोसिएशन है, किस मंत्रालय से जुड़ी एक पहल है? तो ये स्टेट के लिए है और ये हमारा जो रिन्यूअल मिनिस्ट्री है हमारी, उससे जुड़ी हमारी एक पहल है। रिन्यूअल मिनिस्टर हमारे कौन है? आर के सिंह है। चलिएगा जहाज रानी मंत्रालय ने किस राज्य में एक नए समुद्री अध्ययन कौशल संस्थान की, मेरे दोस्तों जो स्किल इंस्टीट्यूशन है, किसने आप लोगों का मेरे साथियों समुद्री अध्ययन मैरीटाइम में, वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी था कल, नेशनल मैरीटाइम डे 5 अप्रैल को, तो ये आप लोगों का असम के अंदर है सर्वानंदा सोनोवाल, जहां के पहले सीएम हुआ करते थे, अब वो आप लोगों की किसमें, जहाज रानी मंत्रालय में है। ओके, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश साल के अंत तक 10 वर्षीय जलवायु कार्य योजना लागू करेगा? तो यहां पर आपको दिल्ली है। क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, सुनने के बाद चीजें रिकॉल होंगी और रिकॉल होंगी तो याद होंगी। ये सभी चीजें वही हैं जो सुबह 6 बजे मैंने आपको डिटेल में पढ़ाई हुई है। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों, फटाफट से, मैं लिखना नहीं है इसमें कुछ भी, ये पीडीएफ आपको बाद में मिल जाएगी, ठीक है। योगेश कथुनिया मेरे दोस्तों, योगेश कथुनिया ने मेडल जीता था पैरालंपिक में, डिस्कस थ्रो से हमारे बिलोंग करते हैं, तो यहां पर आ जाएगा डिस्कस थ्रो। और दोस्तों इन्होंने कौन सा जीता था? रजत पदक जीता था, सभी को मालूम है। फोन पे ने इरडा के बीच में, मतलब इरडा ने फोन पे को अलाउ कर दिया है डायरेक्ट ब्रोकिंग लाइसेंस के लिए, डायरेक्ट ब्रोकिंग लाइसेंस के इरडा जो इंश्योरेंस को देखता है। स्टुअर्ट बिन्नी जिन्होंने रिटायरमेंट ले ली है, ये भारतीय टीम के ऑलराउंडर के तौर पे खेला करते थे स्टुअर्ट बिन्नी साथियों, घोषणा कर दी है। सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय ने एक बीएच सीरीज आप लोगों की लॉन्च कर दी है, जिसके तहत आपको जब राज्य बदलोगे तो आपको अपना नंबर नहीं बदलना पड़ेगा या एनओसी नहीं लेनी पड़ेगी साथियों। तो हमारे जहाज रानी मंत्री को, सॉरी, हमारे सड़क परिवहन मंत्री कौन है? नितिन गडकरी है, नागपुर से सांसद हैं। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, ये आपका फॉर्मेट था। भारतीय जीवन बीमा के अभी वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो सभी को मालूम है एम आर कुमार है। क्वेश्चन बहुत ज्यादा है इसलिए आप लोगों का इस तरह से केवल एक रिवीजन मात्र के तौर पे। भारत आसियान इंजीनियरिंग साझेदारी हुई थी आप लोगों की, याद है आप लोगों को, मैंने बताया था। अनुप्रिया पटेल ने होस्ट किया था, क्योंकि अनुप्रिया पटेल जो है minister of state commerce minister हैं, आप सभी लोग जानते हैं। आगे चलेंगे, बुद्धदेव गुहा जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो आप सभी को मेरे दोस्तों पता है कि वो बंगाली राइटर थे। कौन थे? बंगाली। जैसे महादेवी मोहापात्रा, मोहपात्रा महादेवी आप लोगों की, वो कौन थी? वो उड़िया राइटर थी, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे यहां पर तो अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, माई पैड माई राइट, ये परियोजना है नाबार्ड के साथ में शुरू की गई है, त्रिपुरा में अभी हाल ही में लॉन्च की थी निर्मला सीतारमन ने, ठीक है, त्रिपुरा गई हुई थी तब लॉन्च की थी, याद रखेंगे। यहां पर है ला गणेशन राज्यपाल बने हैं, तो कहां के बने हैं? मणिपुर के बने हैं। पहले नजमा हेपतुल्ला हुआ करती थी। ऐसे मुझे लगता है ये मानेगा नहीं और इसको करना पड़ेगा, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर ये सारी चीजें जो है आप लोगों को ध्यान में रखनी है, इसको एक बार करना पड़ेगा रीस्टार्ट। ये भी अब पूरे भाव खाता है, ठीक है, कभी बिल्कुल नहीं होता, कभी पूरा पूरा बंद होता है।
चलिएगा, तो ये है आप लोगों का। चलो अपने अपने राज्य के राज्यपाल का नाम बता दो, जो आपके राज्य है, राज्य के राज्यपाल हैं उनका नाम बता दीजिएगा, ठीक है। और कल दो अक्टूबर है मेरे दोस्तों, ध्यान से समझ लीजिएगा सारी चीजें। साउंड भी दिक्कत कर रहा है, नहीं आज दिक्कत नहीं होगी साउंड की, साउंड ओके होगी। तो अगर साउंड ओके है तो थम्स अप दिखा दो, वरना बता दो, ठीक है। साउंड प्रॉब्लम होनी तो नहीं चाहिए थी क्योंकि सारी चीज ओके है साउंड में, तो कुछ नेटवर्क की वजह से शायद कर रहा हो मे बी, ठीक है। तो चलिएगा, साउंड भी आप लोग बोल रहे हैं तो हो सकता है भैया साउंड भी हो, वैसे होना नहीं चाहिए था, बट एक बार आप सभी लोग जब कह रहे हैं तो इसके अंदर हम जो है कर लेते हैं चेक को। चलिएगा, okay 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 okay, कुछ हुआ क्या? बढ़िया बढ़ा क्या कुछ? ठीक है, चलिएगा, तो यहाँ पर आ जाओ फटाफट से एक बार, जितने भी सभी साथी हैं, ठीक है, बता दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर हमारा जो है कौन सा था, सितंबर का था, ठीक, आ जाओ। ये आप लोगों का जो है यहाँ पे हो चुका है। आगे बढ़ते हैं फटाफट से, केवल रिवीजन मात्र है क्योंकि क्वेश्चन जो है वो बहुत ही सारे हैं, क्वेश्चन बहुत सारे हैं। ला गणेशन हमारे हो चुके हैं, आ जाओ। तो ला गणेशन यहाँ पर हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, मेरा वतन मेरा चमन किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा आयोजित कार्यक्रम है? तो मेरा वतन मेरा चमन आप लोगों का माइनॉरिटी अफेयर, मुख्तार अब्बास नकवी। मेरा वतन मेरा चमन कौन है? मुख्तार अब्बास नकवी है। दोस्तों बेल्जियन ग्रैंड प्रिक्स के विजेता कौन है? तो अगर आपसे पूछा जाएगा बेल्जियन के विजेता मैक्स वर्स्टैपन है। लुइस हैमिल्टन ने सौ जीत ली है, सभी को मालूम होगा। पैरालंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला, तो पैरालंपिक में किसने जीता था मेरे दोस्तों? अवनी ने जीता था। किसने जीता था पहला? अवनी ने जीता था, याद रख लीजिएगा, ठीक है। आगे अगर हम बात करेंगे सर साउंड अब तो सही होगी ना, ठीक है, साउंड अब तो सही होगी, एक बार बता दो फटाफट से, मैं भी देख लेता हूं, ठीक है। साउंड क्वेश्चन भी पढ़ लो थोड़ा सा, मेरे पास सही आ रही देखो। अच्छा जब मैं चलता हूं माइक हिलता है, चलो चलूंगा नहीं मैं, चलिएगा चलूंगा नहीं मैं, ओके। स्टैचू भाला फेंक में सुमित अंटिल है, कौन है भाला फेंक में? सुमित अंटिल है, याद रख लीजिएगा, ठीक है।
यहां पर बात करेंगे किस देश ने सह शिक्षा पर प्रतिबंध लगा दिया है, कोएड एजुकेशन जिसको बोलते हैं। अफगानिस्तान ने कोएड पर प्रतिबंध लगा दिया है, पता होगा आप सभी लोगों को, ठीक है। राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली में निवेश करने के लिए पात्रता आयु बढ़ा दी गई है और अब वो आयु 18 से 70 वर्ष कर दी गई है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद है आपका फॉलो पेमेंट डिस्टेंसिंग अभियान किस संस्था द्वारा शुरू किया गया है? तो फॉलो पेमेंट डिस्टेंसिंग आप लोगों का मेरे दोस्तों ये शुरू किया गया है आप लोगों का रुपए कार्ड के जरिए। आईडीबीआई ने एसेट रिकंस्ट्रक्शन लिमिटेड एआरसीआईएल में कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी की घोषणा की है? तो आईडीबीआई जो अपना था बचा कुचा मेरे दोस्तों वो 19.18% जो है वो सेल कर दिया है, ठीक है। किस भारतीय बैंकर को हांगकांग संघोई कॉर्पोरेशन एशिया के स्वतंत्र निदेशक, एचएसबीसी एशिया के स्वतंत्र निदेशक के रूप में, तो कौन है हमारे मेरे दोस्तों, कहां गए? रजनीश कुमार है, रजनीश कुमार जो आंध्र प्रदेश के इकोनॉमिक एडवाइजर भी हैं। अगला क्वेश्चन है, किस तारीख को गगनचुंबी इमारत, तो तीन तारीख कहीं दिखाई दे रही होगी, तीन सितंबर, गगनचुंबी इमारत रिकॉल होंगी चीजें, ठीक है, सुनोगे रिकॉल होंगी। भारतीय सेना की टुकड़ी झापड़ 21 में अभ्यास लेगी। झापड़ भैया किस देश का अभ्यास है? तो आपको पता है चाहे झापड़ हो, चाहे मिशन पीसफुल हो, चाहे कवकाज हो, ये सब रसिया में ही मिल रहे हैं। फसाई द्वारा पांच star five star eat right station हाल ही में किसको दिया गया है? चंडीगढ़ को दिया गया है, ठीक है। भारतीय सेना ने कितने स्काई स्ट्राइकर्स के लिए बेंगलोर की एक कंपनी के साथ में समझौता किया है? मतलब स्काई स्ट्राइकर्स इस आसमान से ही छोड़ेंगे और सीधे निशाना मारेंगे, तो कितने हैं? सौ हैं, बहुत सही। हाल ही में किस देश की महिला सैनिकों के पहले बैच ने स्नातक किया है? भैया पहला बैच स्नातक कर रहा है सऊदी अरेबिया में, महिला सैनिक हैं, ठीक है, पैंतीस नहीं है, सौ है, ध्यान रख लेना, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे। सर प्लीज साउंड, अब तो साउंड नहीं है यार, अब मेरी तरफ मतलब आपकी तरफ कैसे साउंड जा रही है, मेरी तरफ तो ये देख लीजिएगा। अब क्या है, अब आप ही सुन लो साउंड, इसी साउंड को आप सुनो, ये देखो,
याद रख लीजिएगा, ठीक है। आगे हम बात करेंगे सर साउंड अब तो सही होगी ना, साउंड अब तो सही होगी, एक बार बता दो फटाफट से।
देखो मान ले बाई चांस थोड़ी बहुत हो रही होगी, किसी वजह से हो रही होगी, पता नहीं क्या वजह चल रही है। चलो ठीक है, चलते हैं। तो होगी थोड़ा बहुत कर लो, इसमें साउंड का ज्यादा खेल नहीं है, ठीक है। चलो, एयर लॉन्च मानव रहित हवाई वाहन बनाने के लिए भारत ने एक परियोजना के साथ में समझौते किए हैं यूएस। मतलब जो हम एक मेरे दोस्तों क्या बनाएंगे, अनमैन्ड एयर व्हीकल आप लोगों का बनाएंगे। मे बी नेट की वजह से थोड़ा हो रहा हो, ठीक है, आपके एंड पे मेरे एंड पे भी। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख ने प्रशासन द्वारा किस जानवर को राष्ट्रीय पशु, लद्दाख का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ है, याद रखेंगे। पीएम मोदी ने एक सितंबर को इस्कॉन के संस्थापक की जयंती को चिन्हित करने के लिए कितने का सिक्का जारी किया था भैया नरेंद्र मोदी जी ने, जो इस्कॉन के आप लोगों के फाउंडर थे? 125 का, ठीक है। ग्रामीण उद्यम तरुण कार्यक्रम सात सात आप लोगों का साथ महिलाओं के लिए है, सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए है, जम्मू कश्मीर का है। सात इनिशिएटिव जम्मू कश्मीर में है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार कितने को दिया गया? पांच लोगों को रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। रमन मैग्सेसे आपके मोहम्मद अमजद साकिब हैं पाकिस्तान के, फिरदौसी कादरी हैं बांग्लादेश की, स्टीवन मुंशी हैं आप लोगों के, यूएसए वॉचडॉग हैं आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन है, और रॉबर्ट वेलोन है फिलीपींस वाले, ठीक है, चलेगा। सिद्धार्थ शुक्ला का निधन हो गया था, आप सभी को मालूम है, वो क्या थे, टेलीविजन से रिलेट करते थे, ठीक है। चंदन मित्रा का पेशा क्या था? चंदन मित्रा भी मेरे दोस्तों जर्नलिस्ट थे, सभी को मालूम होगा। हाल ही में किस बैंक ने जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में डल झील में तैरता हुआ एटीएम, डल झील में तैरता हुआ एटीएम, जस्ट मैं कीवर्ड को उठा रहा हूं, ठीक है, चलिएगा। आगे है डल झील, मानसबल झील, ये सब आपकी कहीं पर वहीं पर मिलेंगी। अगला क्वेश्चन है एडिडास का स्टे इन प्ले अभियान है एडिडास का, कहां गई मीराबाई चानू? ये रही मीराबाई चानू, ठीक है। आगे है न्यूरो सर्जरी में प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, आप सभी को मालूम है दोस्तों, बसंत मिश्रा को, एएएनएस आप लोगों का। तो न्यूरो साइंस में, न्यूरो सर्जरी में आप लोगों का जो मिला है वो किसको मिला है? बसंत बसंत मिश्रा को मिला है न्यूरो सर्जरी में लाइफ टाइम अचीवमेंट, ओके, ये रहे आपके सामने। उसके बाद साथियों किस आईआईटी ने ई कचरे से निपटने के लिए आप लोगों का ई सोर्स को, आप लोगों का क्या है, ऑनलाइन मार्केट प्लेस जो है वो आपका क्या है कि भैया कहीं पर भी आप लोगों को कचरा, ई कचरा जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है, तो उसके लिए एक मार्केट प्लेस ई सोर्स आप लोगों का विकसित किया है आईआईटी मद्रास ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रोबो बैंक ने, तो रोबो बैंक ने क्या किया है, जो अमूल है उसको टॉप ट्वेंटी में कितने नंबर पे रखा है? अट्ठारहवें नंबर पे रखा है, जबकि पिछले साल सोलहवें नंबर पे थी, याद रख लीजिएगा, ठीक है। अगला है साथियों आप सभी लोगों के लिए बेरोजगार युवाओं की सहायता के लिए मेरा काम मेरा मान, पंजाब काफी उथल पुथल चल रही है, मेरा काम मेरा मान, तो ये सब चीजें भूलो ना आप मेरे दोस्तों। तो हम क्या है कि ये रिकॉलिंग के लिए आपका सेशन है, ठीक है, वरना तो 400 क्वेश्चन करने में उस तरीके से तो फिर टाइम लग जाएगा। सुबह का 6 बजे का सेशन डिटेल में होता ही है। सीबीडीटी के चेयरमैन कौन है? जेबी मोहापात्रा है, ठीक है। दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़कें, मोटरेबल रोड सबसे ऊंची लद्दाख में मिलेगी, ठीक है। चलिएगा, लोगों को मुफ्त पानी देने वाला पहला राज्य है, 16,000 लीटर पानी फ्री है गोवा में, जो रेबेज फ्री भी है आप लोगों का। 6 सितंबर को सैन्य इकाई को प्रेसिडेंट कलर, तो प्रेसिडेंट कलर एक सम्मान है मेरे दोस्तों, ये किसको मिला है? इंडियन नेवल एविएशन को मिला है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद है, कोई दिक्कत नहीं है। विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व नारियल दिवस मेरे साथियों 2 सितंबर को मनाया जाता है।
ठीक है, नारियल दिवस 2 सितंबर है। आप लोग आंसर करते रहो, मैं 10 सेकंड का पोज लूंगा हर क्वेश्चन पे, 5 सेकंड का बस, ठीक है, 10 का नहीं। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह का विषय क्या था बता दीजिएगा फटाफट से। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह का विषय, ठीक है, बताओ। आप कह रहे हो ना टाइप करने में दिक्कत हो रही है, 5 सेकंड का पोज लिया मैंने। तो feeding smart right from start, feeding smart right from start ये है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना कहां की है भैया? राजीव गांधी किसान न्याय योजना बता दीजिएगा कहां की है। तो ये मिलेगी छत्तीसगढ़ की। अब टाइम दे रहा हूं 5 सेकंड का, ठीक है। शांतिलाल जैन को सार्वजनिक क्षेत्र बैंक के एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। शांतिलाल जैन है, मार्क कर लीजिएगा, शांतिलाल जैन और इंडियन बैंक है, ठीक है, इंडियन बैंक है, शांतिलाल जैन इंडियन बैंक है। जबरन गायब होने के शिकार के लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, मतलब जो लोग गायब हो जाते हैं, किडनैप कर लिया जाता है, डिसअपियर हो जाते हैं, तो उनका दिवस कब मनाया जाता है? 30 अगस्त को। कब है साथियों? 30 अगस्त को। मरियप्पन थंगावेलु, जिन्होंने पैरालंपिक में ऊंची कूद में रजत पदक जीता है, मरियप्पन थंगावेलु। लास्ट टाइम राजीव गांधी खेल रत्न भी मिला था। और ये कहां से हैं? तमिलनाडु से हैं, ठीक है, तमिलनाडु से हैं, याद रख लीजिएगा। शरद कुमार ने किस खेल में टोक्यो में कांस्य पदक जीता है? तो शरद ने सारी सरहदें पार कर दी थी। कैसे पार की थी? ऊंचा कूद करके पार कर दी थी। अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 31 अगस्त को पहली बार मनाया गया है था, कब? तो अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए 31 अगस्त को पहली बार मेरे साथियों कब मनाया गया? इस साल ही मनाया गया है 2021 में, याद रखेंगे। मूडीज के अनुसार 2021 का, तो मूडीज है 2021 का, जैसे यूएनसीटीएडी 7.2 है, 2021 का बता रहा हूं, ठीक है। तो 2021 में मूडी का मूड बदला, 9.6 आप लोगों का आ गया, ठीक है। सिंहराज अदाना ने पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल में फाइनल में किस पदक का दावा किया था? तो सिंहराज अदाना जो कि आप लोगों के किससे थे मेरे दोस्तों, आ, आप लोगों के शूटिंग से थे। तो 10 मीटर में इन्होंने जीता था साथियों सिल्वर, गोल्ड, ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज जीता था क्योंकि इन्होंने सिल्वर 50 मीटर में जीता था, तो कहीं पे ब्रॉन्ज लिखा होगा, ये रहा ब्रॉन्ज, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के मानद सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय हैं, मतलब जो आईएयू है इसकी मानद उपाधि ऑनरी मेंबर बने हैं, तो कौन बने हैं? डॉर्जी एंगचुक, ये लद्दाख वाले हैं, आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है। चलिएगा, इसका भी एक बार टेस्ट और होगा, अगला जो टेस्ट होगा इसका वो ऐप के ऊपर में होगा। उसमें क्या काम होगा, उसमें मैं बोलूंगा नहीं, उसमें कुछ नहीं करूंगा, बस बैठूंगा, पोल लगाता रहूंगा। तो फिर आपको वो टेस्ट देना है। मैं भी एक दो दिन में ही डिक्लेयर कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप पे बता दूंगा, तो उसमें आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना, उसमें आपको टेस्ट में बता दूंगा। इसका एक टेस्ट और लूंगा अभी, ठीक, ताकि आपको पूरा कंठस्थ हो जाए मामला।
डेल स्टेन कहां के थे? साउथ अफ्रीका के थे। मैक्सिमम अपनी गति को बढ़ाओ, अपनी स्पीड को बढ़ाओ, रीडिंग स्पीड भी बढ़ाना जरूरी है। हमें क्वेश्चन आ रहा है ये काफी नहीं है, हमें अपनी स्पीड भी बढ़ानी है। वासुदेव परांजापे का निधन हो गया, ये मेरे दोस्तों कौन थे? तो ये आपके क्रिकेट से बिलोंग करते थे, ठीक है। अल्जीरिया नौसेना के साथ भारतीय नौसेना ने आयोजित प्रथम समुद्री अभ्यास में किस जहाज ने भाग लिया था? तो अल्जीरिया सभी लोग जानते हैं, अल्जीर जिसकी कैपिटल है। भारतीय नौसेना, जैसे अभी ओसी इंडेक्स हमारा चल रहा है ऑस्ट्रेलिया के साथ में, तो इसमें हमारा तबर था। कौन था? तबर। तबर होगा कहीं पर, ये रहा तबर, ठीक है, आईएनएस तबर शामिल था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? अब दो क्वेश्चन है यहां पर कि कितनी हो सकती है, तो 34 हो सकती है, लेकिन अभी कुल कितनी है, करंट में कितनी है? तो करंट में दोस्तों 33 है, 34 तक हम जा सकते हैं, लेकिन अभी करंट में कितनी है? 33 है। ओके, दुनिया की सबसे बड़ी डेयरी कंपनी में रोबो बैंक ने मेरे दोस्तों, तो रोबो बैंक जिसमें अमूल 18वें नंबर पे था, पहले नंबर पे कौन थी? तो हमारी लैक्टिल्स जो थी वो पहले नंबर पर थी, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है डिफेंस एक्सपो की मेजबानी, तो भैया 2019 में तो लखनऊ ने की थी, अब क्या करेगा, गुजरात कर लेगा, तो ये आ जाएगा गुजरात, ठीक है। दोस्तों हमारा जो राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे चुना गया है? तो ये क्या है हमारा साथियों, आपके सामने है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। तो यहां पर अगर आप इन तीनों को देखोगे तो वैसे ही काट दोगे, बचेंगे कौन? अतुल भट्ट बचेंगे। याद रख लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, सुनते जाएं, सुनने से बहुत चीजें फर्क पड़ जाती हैं। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू, और कल से हमारा मिशन शुरू हो रहा है, मिशन 2021। मिशन 2021 में करंट अफेयर के सारे टॉपिक टॉपिक वाइज आपको 15 अक्टूबर तक खत्म कराने हैं मुझे, ये मेरा टारगेट है। सारे टॉपिक टॉपिक वाइज 15 अक्टूबर तक खत्म कराने हैं, याद रख लीजिएगा। दोस्तों राज्यसभा में सभापति एवं एम वेंकैया नायडू ने राज्यसभा में महासचिव किसको है? तो पीपी के हैं आपके, कौन है? पीपी के हैं। World photographer of the year किसको मिला है? तो ये मिला है एलेजेंद्रो प्रीतो को, याद रखिएगा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा मेरे साथियों। अरब अमीरात, उरुग्वे और बांग्लादेश को अभी हाल ही में ऐड करा गया है, किसके अंदर ऐड किया गया है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक में, ठीक है। ईट राइट स्टेशन कौन सा संस्थान की एक पहल है? ईट राइट स्टेशन जो चंडीगढ़ को मिला है, तो ये फसाई की है, जिसने गुजरात, गोवा, जम्मू कश्मीर, याद आ गया होगा, पूरा क्वेश्चन बोलने की जरूरत नहीं है। पत्रकार कल्याण योजना के मौजूदा दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए एक आप लोगों का पन, वो बनाया गया है, पैनल बनाया गया है, और उस पैनल के अंदर आप लोगों का जो है हेड बनाया गया है वो है टंडन साहब, कहीं पर होंगे, ये रहे, ठीक है, अशोक टंडन, ठीक।
फिरदौसी कादरी और मोहम्मद अब्दुल जो हाल ही में खबरों में थे, कौन सा पुरस्कार मिला है? मैंने बताया था ना रमन मैग्सेसे पांच लोगों को मिला है, तो इसमें से दो तो यही है, पांच आप लोगों के सामने थोड़ी देर पहले थे। स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए इनोवेशन मिशन शुरू किया है दोस्तों। सार्वजनिक निजी भागीदारी मतलब पब्लिक प्राइवेट मिशन, जो इनोवेशन मिशन पंजाब, अमरिंदर सिंह थे उस टाइम पर, ठीक है। तो ये रहा I am Punjab करके शुरू किया था इनोवेशन मिशन पंजाब, ठीक है। झापड़ एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, तो कहां का है मेरे साथियों? रसिया का है, याद रख लीजिएगा। जैसे मिशन पीसफुल है, इस टाइप है। एक्सरसाइज ब्राइट स्टार किस देश में आयोजित है? तो जब हम ब्राइट स्टार के बारे में बात करेंगे तो ब्राइट स्टार पहुंचेगा कहां पे मेरे साथियों? इजिप्ट में। कहां पे? इजिप्ट में। उसके बाद है भारत ने किस देश के साथ एशिया में हरित विकास के लिए 1.2 बिलियन डॉलर, तो 1.2 बिलियन हरित विकास, हरित विकास आप लोग जानते हो ग्रीनरी के लिए, तो ये तो भैया कौन है? यूके होगा कहीं पे, ये रहा यूके, ठीक है। परित अगर कृषि के लिए बोलेंगे तो फीजी के साथ में कृषि के लिए क्या है, ठीक है, एग्रीकल्चर के लिए फीजी के साथ में क्या है। पत्रकार कल्याण कोष, पत्रकारों के लिए एक योजना है कि पत्रकार डेथ कर जाते हैं या किसी को कुछ हो जाता है तो उनको उस कोष से पैसा दिया जाएगा, और इसको शुरू करने वाला बहुत सारे राज्यों ने शुरू कर दिया है, छत्तीसगढ़ ने भी शुरू किया है, यूपी ने भी शुरू कर दिया है। स्वास्थ्य विद्यालय विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक मेरे दोस्तों, university of health science bill recently Orissa का कहीं पे जिक्र हुआ था थोड़े दिन पहले मैंने बताया था, तो ये उड़ीसा में, ठीक है। उसके बाद है विश्व स्टैंप प्रदर्शनी फिला निप्पन 2021 आयोजित की गई थी। तो जो स्टैंप एग्जीबिशन है आप लोगों का, तो यहां पर अगर मैं नॉर्मली आप सभी से बात करूंगा तो जापान, भैया जापान के नए प्रधानमंत्री कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। स्पीड को बढ़ाना है अपनी रीडिंग स्पीड को। 5 सितंबर 2021 को देखो, अगर आप पहली बार कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हो पहली बार, तो ये जो तरीका मैं बता रहा हूं ना, पहली बार किसी क्वेश्चन को पढ़ रहे हो तो ये सरासर गलत तरीका है। पहली बार में क्वेश्चन ऐसे नहीं पढ़ना कभी भी, पहली बार क्वेश्चन को पूर्णतः समझना है। तो जब क्वेश्चन ये हमने पहली बार पढ़े थे तो सुबह वाले सेशन में पढ़े थे 6 बजे, आज हम रिवीजन सेशन के तौर पे कर रहे हैं, तो हम इस तरह से उसको कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का जो है मेरे दोस्तों, ये कहां के थे? ये हमारे गिनी के थे। एशियाई विकास बैंक ने किस भारतीय राज्य में शहरी गरीबों के लिए आवास परियोजना के लिए 150 अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? मतलब जो शहरी गरीब हैं दोस्तों, कहां पे? तमिलनाडु में, तो एडीबी ने 150 दिए हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद है तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो तेरहवा, तेरहवा है, और ब्रिक्स को 15 साल हो गए हैं, तो इंडिया कर रहा है भैया तेरहवें की। और ब्रिक्स में जैसे स्पेलिंग लिखी होती है ना, B R I C S, अगले साल चाइना करेगा, फिर साउथ अफ्रीका करेगा, घूमता रहता है ऐसे ही।
दोस्तों वतन प्रेम योजना, तो उस टाइम पे विजय भाई रूपानी हुआ करते थे वतन प्रेम योजना के टाइम पर गुजरात में। वतन प्रेम योजना। किस राज्य में जंगली ऑर्किड संरक्षण प्रसार केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो जब हम जंगली ऑर्किड संरक्षण प्रसार केंद्र की बात करेंगे तो यहां पर क्या जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। जबकि अगर केवल ऑर्किड संरक्षण का होता तो वो उत्तराखंड होता, ठीक है, लेकिन यहां पर ऑर्किड संरक्षण और प्रसार दो, प्रसार दोनों है। नया ग्रीन वीजा लॉन्च किया है तो यूएई ग्रीन वीजा लॉन्च कर रहा है, गोल्डन वीजा इसने भी काफी लोगों को दिया है, संजय दत्त भी है, जीव मिल्खा सिंह भी है, तो ये सब लोग इसके अंदर शामिल हैं, याद रखिएगा, ठीक है। ओके तरुणा जी, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो टोक्यो पैरालंपिक में 2020 में भारत ने कितने पदक जीते हैं मुझे आप लोग बता सकते हैं यहां पर। तो यहां पर भारत का टोटल 19 पदक थे और 19 से पहले टोटल 12 थे, तो 31 हो गए हैं टोटल। भारतीय पैरा एथलीट कृष्णा नागर, सुबह ही बताया था कृष्णा नागर बैडमिंटन से हैं। कहां से? बैडमिंटन से हैं कृष्णा नागर। जब कोई संस्था सूचीबद्ध कंपनी से अधिक शेयर रखती है तो कंपनी को सेबी को सूचित करना पड़ेगा। मतलब जब कोई संस्था किसी कंपनी में 5% से ज्यादा शेयर रखती है तो हमें भैया बताना पड़ेगा सेबी के अजय त्यागी को। ओके, जैक्स रोग जिनका हाल ही में मेरे दोस्तों निधन हो गया, तो आप सभी को मालूम है 8वें नंबर के इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष थे, अभी थॉमस बैक हैं। ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पे कौन था? तो पैरालंपिक में टोक्यो में पिछले 5 सालों से एक ही देश नंबर 1 पे है हमारा, चाइना है, ठीक है। भारत की रैंकिंग बता दो। प्रमोद भगत ने पैरालंपिक में, तो प्रमोद भगत हो या फिर दोस्तों कृष्णा नागर हो, दोनों बैडमिंटन से हैं, ठीक है। मनीष नरवाल मेरे दोस्तों, ठीक है, तो मनीष नरवाल आपके टोक्यो पैरालंपिक में सभी को मालूम है, तो बाल से शूटिंग कर दिया हमने। आयुष मंत्रालय ने एक वर्ष में कितने घरों में औषधीय पौधे वितरित करेगा? आयुष मंत्रालय औषधीय पौधे वितरित कर रहा है, तो 75 लाख घरों को देने का टारगेट है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और कब तक? अगले साल 15 अगस्त 2022 से पहले पहले का टारगेट है। भारतीय पैरा एथलीट सिंहराज अधाना ने किस स्पर्धा में 2 पदक जीते हैं? तो सिंहराज अधाना 10 मीटर 50 मीटर, पता है, शूटिंग है आप लोगों का, ठीक है, चलिए जगह। उसके बाद है कृषि और बागवानी क्षेत्रों में किसानों के लिए शुरू की गई आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी, दो नई योजना है। तो ये कहां पे है? अरुणाचल प्रदेश में शुरू की गई है, हालांकि गुजरात में भी है, गुजरात में भी है।
उसके बाद है मनोज सरकार ने पैरालंपिक 2020 की किस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? तो मनोज सरकार, सरकार मेरे दोस्तों कभी भी गिर जाती है। मनोज ने किसमें जीता है? बैडमिंटन में। तो सरकार गिर जाती है जो बुरी सरकार होती है, बैड सरकार, ठीक है। उसके बाद है टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों के लिए व्यक्तिगत रिकर्व ओपन तीरंदाजी में, तो तीरंदाजी में तो एक ही बंदा था, कौन? हरविंदर, बताया था मैंने आपको, कहीं पर होंगे हरविंदर, ये रहे हरविंदर। टोक्यो पैरालंपिक में 50 मीटर में किसने मेरे दोस्तों स्वर्ण पदक जीता था? तो जब हम 50 मीटर, और किसमें है आप लोगों का? पिस्टल में है, पिस्टल में 50 मीटर। तो यहाँ पर देखो ध्यान से समझ लीजिएगा, अभी मनीष नरवाल कौन से गेम से बताए थे? शूटिंग से बताए थे, बस यही मनीष नरवाल हैं, ठीक है, याद रख लीजिएगा। उसके बाद है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन से विश्वविद्यालय ने शीर्ष पर आया है? तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग है, ध्यान रखना, वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, तो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है। मैं फिर से फोकस कर रहा हूं, द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, ध्यान से समझना है, तो कौन है? ऑक्सफोर्ड है, ठीक है। द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारतीय विश्वविद्यालय में कौन सा संस्थान जो है वो टॉप पर है? मतलब आप लोगों की अगर हम बात करेंगे तो 300 वाले ब्रैकेट में है। तो दोस्तों इसमें आईआईएससी बेंगलोर है, Indian Institute of Science Bangalore है, ठीक है। भारतीय जीवन बीमा निगम ने मेरे दोस्तों ध्यान से समझिएगा, खुले बाजार के माध्यम से, खुला बाजार ओपन मार्केट ऑपरेशन के माध्यम से बैंक ऑफ इंडिया की कितनी प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी है? तो बैंक ऑफ इंडिया की जो हिस्सेदारी है वो 3.9 खरीदी है, और अब ये हिस्सेदारी 7% हो गई है, तो अब सेबी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। सिम्बेक्स भारत और किस देश के बीच में एक संयुक्त, तो सिम्बेक्स मेरे दोस्तों एक सिटमैक्स है, ये सिम्बेक्स है, तो यहाँ पर क्या बनेगा आप लोगों का? सिम्बेक्स मेरे दोस्तों, नाम से ही पता लग रहा है, भारत और किस देश? श्रीलंका, म्यांमार, स्विट्जरलैंड या सिंगापुर। तो जब भी हम सिम्बेक्स की बात करेंगे, अगर ये इम्बेक्स होता आप लोगों का, अगर ये इम्बेक्स होता मेरे दोस्तों, ठीक है, तो देखो तीन सारी चीजें हैं, मैं आपको बता दूँ। एक ओसी इंडेक्स है हमारा, ओसी इंडेक्स, ठीक है, एक ओसी इंडेक्स है, एक S L I N E X है हमारा, ठीक है, एक हमारा सिम्बेक्स है मेरे दोस्तों, ठीक है, एक हमारा इम्बेक्स है। तो जब भी हम बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया वाला है, श्रीलंका वाला है, ये म्यांमार वाला है, ये दोस्तों किसका है आप लोगों का? सिंगापुर इंडिया। तो सिंगापुर इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज है, ठीक है, चलिएगा, सिंगापुर इंडिया है, ठीक है। अच्छा उधर देख रहे हो, उधर मत देखिएगा, उसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है, चलिएगा। Sri Lanka S L I N X है, S L I N E X है, ठीक है। Know your right and claim them, ये किताब मैंने बताई थी। इस किताब को किसने? एंजेला जॉली ने। किसने? एंजेला जॉली ने, याद रख लीजिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, formula one Dutch grand prix Netherland वाली किसने जीती है? तो नीदरलैंड वाली तो नीदरलैंड वाला ही जीत गया, मैक्स वर्स्टेपन, ठीक है। यहां पर ये सारी की सारी है, मिल जाएंगी आपको लिखी लिखाई। एसबीआई के रजनीश को किस भारतीय राज्य का, तो आंध्र प्रदेश का बनाया गया, नीचे है आंध्र प्रदेश, ठीक है। यहां पर कौन सा टॉडलर्स, टॉडलर्स होते हैं एक दो साल वाले बच्चे, तो उनके लिए टीकाकरण को मंजूरी दे दिया है। तो ये क्या है? क्यूबा, और क्यूबा मतलब हवाना, हवाना से हवन बना दो, हवन में डालते पैसे, पैसों इसकी कैपिटल वो है करेंसी। डगोंग, मेरे दोस्तों डगोंग नहीं डुगोंग होगा ये, ठीक है। तो डुगोंग संरक्षण रिजर्व, डुगोंग आप लोगों की गायें हैं, कैसी गायें हैं? समुद्री गायें हैं। ये तमिलनाडु, कहां पर आप लोगों का? पाक वे में, जो हमारी पाक की खाड़ी है वहां पर। नीले आसमान के लिए जो दिवस मनाया जाता है पिछले साल से शुरू हुआ था, सात दिसंबर सितंबर को मनाया जाता है। प्रसिद्ध फुटबॉल जीन पियरे एडम्स का निधन हो गया, तो जीन पियरे एडम्स कहां के थे? फ्रांस के थे। अगला क्वेश्चन है, नीले आसमान के लिए जो स्वच्छ वायु था आप लोगों का, वो सात सितंबर अभी अभी हमने पढ़ा था, उसकी थीम क्या थी? तो कहीं पर health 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 health, healthy air healthy planet, healthy air health planet, ठीक है। ए र्यूड लाइफ, ये मेमोरियल है एक हमारे, मैंने बताया था ए र्यूड लाइफ किसकी थी? वो नहीं थे हमारे जर्नलिस्ट, तो जर्नलिस्ट कौन है? वीर संघवी, इनकी किताब थी। वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की चौबीसवीं बैठक का हाल ही में आयोजित की गई थी। एफएसडीसी के अध्यक्ष कौन है? तो जो एफएसडीसी के अध्यक्ष होते हैं हमेशा फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगे, जैसे निर्मला सीतारमन, ठीक है। वतन प्रेम योजना थोड़ी देर पहले बताई थी, गुजरात की थी। अगला क्वेश्चन है यहां पर, आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा आर्थिक सलाहकार के रूप में, तो आंध्र प्रदेश ने आर्थिक सलाहकार रजनीश, क्वेश्चन को हर तरीके से रखा है ताकि हर तरीके से आपको क्या पता लग जाए कि भैया क्वेश्चन को हर तरीके से बार बार रिवाइज होगा तो याद हो जाएगा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कौन नहीं जानता, आठ के ठाठ, ठीक है। तो मेरे दोस्तों आठ नौ अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का जब हम विषय की बात करेंगे तो थीम एक महत्वपूर्ण मुद्दा होता है, लिटरेसी फॉर ए ह्यूमन, ठीक है। लिटरेसी फॉर ए ह्यूमन ये पिछले साल की थी, ठीक है। लिटरेसी फॉर ए ह्यूमन इतनी सी याद रखनी है बस आपको, literacy for a human, literacy for a human, ठीक है। किस बैंक ने रानी रामपाल और स्मृति मंधाना दोनों को अपना ब्रांड एम्बेसडर बना लिया है? वही बैंक जिसने थोड़े दिन पहले डिजिटल एफडी को लॉन्च किया था, कौन सा था? इक्विटस, ये रहा इक्विटस, ठीक है। राज्य सरकार ने सतंबर, सत्रह सितंबर को सामाजिक न्याय दिवस, तो सत्रह सितंबर को सामाजिक न्याय दिवस तमिलनाडु मना रहा था, कौन? तमिलनाडु, ठीक है। किस राज्य ने केवल क्षेत्र में स्थायी निवासी प्रमाण पत्र धारकों को निवासी प्रमाण पत्र जारी करने का, मतलब मेरे दोस्तों ध्यान से समझिएगा, जो कोई आप लोगों के हैं बाहर रह रहे हैं कहीं, ठीक है, और उन वो हैं उस राज्य के ही, तो उनको मेरे दोस्तों क्या प्रोवाइड करवाया जाएगा आप लोगों का? निवासी प्रमाण पत्र जो है आप लोगों का। तो ये किसमें है आप लोगों का? अगर हम बात करेंगे लद्दाख में, ठीक है, तो लद्दाख में जितने भी लोग हैं, चाहे बाहर रहें या चाहे वो लद्दाख के अंदर हैं और स्थायी निवासी होने चाहिए पर वहां के, ठीक है, तो उनको निवासी प्रमाण पत्र दिया जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कोई कभी कभी जाता है। तो मैंने वही बताया था कि इस्कॉन के जो फाउंडर थे उनकी 150वीं जयंती थी, और नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया था आप लोगों का मेरे दोस्तों, एक हमारा जो है सिक्का जारी किया था, ठीक है। तो कौन थे वो इस्कॉन के? स्वामी प्रभुपादा, स्वामी प्रभुपादा, याद रखेंगे। ओके, राजा राजवंत कुछ नेट की प्रॉब्लम चल रही होगी आपके में ना, ठीक है। चलो दोस्तों, एशियाई विकास बैंक ने तमिलनाडु में शहरी गरीबों के लिए, मैंने थोड़ी देर पहले क्वेश्चन पढ़ाया था, तरीका दूसरा था, क्वेश्चन वही है, ठीक है। तो शहरी गरीबों के लिए तमिलनाडु में आवास के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 150 मिलियन, यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस के सीएमडी एसएल त्रिपाठी, ठीक है, चेन्नई में हेडक्वार्टर है। पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी जो है वो भवानीपुर से चुनाव लड़ रही थी, ठीक है, अभी इलेक्शन हो चुका है। रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी और भारतीय इंडेक्स, ऑसी इंडेक्स, सुबह भी ही पढ़ाया था, कब है? चौथा है आप लोगों का, 2015 में शुरू हुआ था, दो साल में एक बार होता है। किस बैंक ने हाल ही में बिना खाता खोले गूगल पे के डिजिटल एफडी, अभी बताया था ना digital FD, Equitas bank, Smriti Mandhana वाला, ठीक है। ट्राइफेड अगले तीन महीनों में दुनिया भर में कितने मिशनों और दूतावास में आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर, तो इस टाइम तो जो भी कुछ होगा तुक्का भी लगाना होगा तो पिछहत्तर लगा देना, ठीक है। ट्राइफेड तीन महीनों में क्या खोलेगा? आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर खोलेगा पिछहत्तर दूतावासों में। विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्वी एशियाई कार्यालय में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो भारत का जो प्रतिनिधित्व था, देखो ध्यान से समझिएगा, डब्ल्यू एच ओ सेरो था, मनसुख मंडाविया, रणदीप है, भारती प्रवीण पवार, कौन है? भारती प्रवीण पवार है, ठीक है, ये हेल्थ मिनिस्टर है हमारी स्टेट वाली। भारतीय पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के अरुण लिखा होगा कहीं पे, ये लिखा हुआ अरुण, ठीक है, याद रखिएगा। इस बीपीसीएल ने एसबीआई के साथ में रुपए प्लेटफॉर्म पर कार्ड लॉन्च कर रहा है। शिक्षा को हमले से बचाने के लिए हम 9 सितंबर को, जिस दिन इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल भी मनाते हैं। प्रबंध निदेशक कौन है यहाँ पर? एडीबी के मैनेजिंग डायरेक्टर पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा प्रेसिडेंट अलग है, मैनेजिंग डायरेक्टर अलग है। तो बू चेंग आप लोगों के कौन है? बू चेंग उम है, कौन है? बू चेंग उम है। तो हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर पूछ ला, अगर प्रेसिडेंट पूछ लेता तो मासाता सुगु लगा देते, लेकिन अभी डी ऑप्शन है, डी, ठीक है, याद रखिएगा डी ऑप्शन है, याद रखेंगे। सिंपल है, समझ में आ रहा है, उधर मत देखिएगा, वो उधर छोड़ दीजिएगा, मैं जो कह रहा हूं उसको सुन लो। दोस्तों कोंगथोंग गांव को यूएनडब्ल्यूटीओ ने सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव दिया है, तो ये गांव कहां का है आप लोगों का? तो मेरे साथियों कोंगथोंग गांव मेघालय का है।
यहां पर किस राज्य सरकार ने बाहर से पढ़ने वाले छात्रों को अधिवास प्रमाण पत्र, बाहर वाले छात्रों को ये छत्तीसगढ़ ने दिया है। अगला क्वेश्चन है जी ट्वेंटी के शेरपा, शेर के पापा मैंने बता रखा आपको कौन है, पीयूष गोयल है शेर के पापा, ठीक है। आगे है बेबी रानी मौर्य राज्यपाल से अपना इस्तीफा दिया था, कहां से? उत्तराखंड से, सभी को मालूम है। Chandigarh railway station, eat right station, तो टोटल स्टेशन कितने हैं? पांच ईट राइट स्टेशन में, ठीक है। बुजुर्गों की बात के साथ नामक कार्यक्रम किस मंत्रालय का है? तो बुजुर्गों की बात आपको सभी को पता लग रहा होगा, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जो आजादी के अमृत महोत्सव है उसको ध्यान में रखते हुए बुजुर्गों की बात देश के साथ, और ऐसे बुजुर्ग लिए गए हैं इसके अंदर उन 1947 से पहले जिन्होंने देश को कम से कम 18 साल दिए होंगे, ठीक है। तो मतलब वो 1947 से पहले 18 साल कम से कम, तो ऐसे मैक्सिमम लोगों का इसमें लिया गया है। दोस्तों एग्जिम बैंक के नए एमडी कौन है? तो हर्षा है, याद रखिएगा। केशव देसी राजू जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो केशव है देसी राजू, देसी दारू, मेरे दोस्तों ध्यान से समझ लेंगे, ये हेल्थ सेक्रेटरी में आते थे। रोकथाम मेरे दोस्तों, आत्महत्या रोकथाम, ये हमने 10 सितंबर को मनाया है। राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का, तो पहली आपातकालीन लैंडिंग उस दिन नितिन गडकरी भी थे, राजनाथ सिंह भी थे, कहां पे थे? राजस्थान में थे। सभी को मालूम होना चाहिए, ये बात पता होनी चाहिए। कल से शुरू हो रहा है मिशन 2021 महासंग्राम, ठीक है। हर महीने का टॉपिक वाइज रिवीजन, और रिवीजन होने के बाद हर महीने के एमसीक्यू, ठीक है। कौन सा देश 2023 नेताओं में सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो 2023 में अपना प्यारा भारत करेगा। इस साल कौन कर रहा है? इटली। 2022 में इंडोनेशिया, 2024 में ब्राजील। ओके, भारत सरकार ने एडीबी में बेहतर सेवा वितरण के लिए, जल आपूर्ति बुनियादें को विकसित करने के लिए, मजबूत करने के लिए 112 मिलियन, तो ये एडीबी है, एडीबी, तो एडीबी ने अभी 150 हमने तमिलनाडु पढ़ा था, तमिलनाडु पढ़ा था 150 शहरी आवासियों के लिए। अब हम 112 में जल आपूर्ति के लिए झारखंड की बात हम करेंगे। कहां पर है झारखंड अपना? ये रहा झारखंड, ठीक है। एडीबी ने भारत सरकार में महाराष्ट्र ग्रामीण, तो महाराष्ट्र ग्रामीण संकल्प के लिए अगर आपसे पूछा जाएगा 300, बिल्कुल हाँ ये 300 मिलियन है, 300, ठीक है, यहां पर है। टाटा के लाइफ इंश्योरेंस के जो ब्रांड एंडोर्समेंट बने हैं, ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा कहीं पे होंगे, कहां पर है? मैरी कॉम नहीं है, नीरज चोपड़ा है, ठीक है, नीरज चोपड़ा उधर छोड़ दो उसको, ठीक है। यहां पर है राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड के एनएफएल के अध्यक्ष कौन बने हैं? निर्लेप। तो जो एनएफएल है, एनएफएल उसके कौन है? निर्लेप हैं, याद रख लीजिएगा। शिक्षा को हमले से बचाने के लिए रिपीट हो गया हमला, नो को है, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने सभी बैंकिंग सेवाओं को एक छत के नीचे शुरू कर दिया है। मेरे दोस्तों किसके नाम से शुरू किया है? तो बॉब वर्ल्ड के नाम से शुरू किया है, बॉब वर्ल्ड के नाम से शुरू किया है, ठीक है।
जैसे एसबीआई का योनो ऐप है तो वैसे बॉब वर्ल्ड सारी की सारी एक जगह मिल जाएंगी। प्रतिवर्ष आत्महत्या रोकथाम, तो आत्महत्या दूसरी बार रुकी है आज आज में। आत्महत्या रोकथाम का विषय क्या था मेरे दोस्तों? वर्किंग टुगेदर टू प्रिवेंट आप लोगों का जो है सुसाइड नहीं मेरे दोस्तों, creating hope through action, creating hope through action है, याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ठीक है, ठीक है, तो कोई डाउट आप लोगों को यहां पे है बता दीजिएगा। उसके बाद साथियों अगर मैं बात करूंगा यहां पर तो ये है आप लोगों का, अच्छा ये क्वेश्चन रह गया अभी, ठीक है, तो यहां पर है आईडीएफसी फर्स्ट क्लास के एमडी और सीईओ का नाम बताइए जिन्हें अगले तीन वर्षों के लिए आरबीआई द्वारा इस पद पर नियुक्त किया गया है। तो आईडीएफसी फर्स्ट के वी वैद्यनाथन है और आईडीएफसी फर्स्ट के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन है, ध्यान रखिएगा। ओके, चीजें समझ में आ रही हैं, क्लियर है? देखो मैं एक चीज तो मैं बिल्कुल आराम से बता सकता हूं, जिन्होंने मेरे साथ में सुबह छह बजे पढ़ा है कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, इवन अच्छा लग रहा होगा। क्यों? क्योंकि रिकॉल हो रही होंगी, बहुत सी चीजें भूलने लगे होंगे, ठीक है, ये ह्यूमन नेचर है, हम भूल ही जाते। लेकिन जो साथी पहली बार पढ़ रहे होंगे तो उनके लिए रट्टे जैसा हो जाएगा। लेकिन आप देखो और उसके बाद हम रिवीजन में इसको लपेटते रहेंगे, बट फिर भी देखते रहो, ठीक है। तो कोशिश हमेशा रखो कि सुबह वाला सेशन देखो जरूर, ठीक है, उससे ही ये सब चीजें निकलती हैं। एनआईआरएफ इंडिया रैंकिंग शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू की गई संसाधनों मेरे दोस्तों वार्षिक रैंकिंग का कौन सा संस्करण है? तो जो एनआरआईएफ है हमारा, ये रैंकिंग मेरे दोस्तों एजुकेशन मिनिस्ट्री लॉन्च करती है, तो इस बार छठा है क्योंकि हम 2015 से इसको कर रहे हैं। स्कूलों के लिए नया पाठ्यक्रम विकसित करने वाले शिक्षा मंत्रालय का प्रमुख कौन है? तो स्कूलों के लिए नया पाठ्यक्रम विकसित करने के लिए एक पैनल बनाया गया है और उस पैनल में के कस्तूरी रंगन को, किसको? के कस्तूरी रंगन को। दूरसंचार विभाग के सचिव किसको बनाया गया है? के राजारमन को, दूरसंचार जो टेलीकॉम है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के एंटोनियो गुटेरस ने अधिवक्ता के तौर पे किसे नियुक्त किया है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के 16 अधिवक्ता तय किए हैं, जिसमें से एक भारतीय है और भारतीय कौन है? कैलाश सत्यार्थी हैं। अगला है जी एंटरटेनमेंट ने सोनी पिक्चर्स के साथ में कोलैबोरेशन कर लिया है पांच साल के लिए। सीईओ कौन है? पुनीत गोइंका। कौन है? पुनीत गोइंका है। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा, सांकेतिक भाषा सभी लोग जानते हैं, तेईस सितंबर। आजादी का अमृत महोत्सव 20 से 26 सितंबर तक कौन सा सप्ताह था? वाणिज्य सप्ताह था। 400 डेज पुस्तक किसकी है? 400 डेज, 400 डेज, देखो ये 400 डेज, अब हम इसको 400 पेज कर रहे थे कई बार, कई बार आपने पढ़ा होगा तो मैं भी 400 पेज लिख देता था, लेकिन किताब का नाम क्या है? 400 डेज। तो ये किताब किसकी है? चेतन भगत की किताब है, ठीक है। तो कई बार हम इसको 400 पेज लिख देते थे, ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, इसको सही कर लेंगे। बिल एंड मेलिंडा गेट्स ने ग्लोबल गोलकीपर किसको दिया है? तो ये रही फुम जिले को, फुम जिले को दिया है जो साउथ अफ्रीका की है, ठीक है।
यहां पर कौन सी कंपनी सैन्य विमान बनाने वाली निजी कंपनी? तो भारतीय सैन्य विमान बनाएगी टाटा, ठीक है। फसाई के अनुसार पैक्ड फूड भारत में ट्रांसफैट फ्री होगा। तो दोस्तों 2022 के एंड से हम क्या लेंगे? ट्रांसफैट फ्री, जो हमारे प्रोसीड फूड होंगे, पैक्ड फूड होंगे। उत्तर अमेरिकी, क्योंकि दिल की बीमारियां बढ़ रही हैं उससे, उत्तरी अमेरिका में सबसे पुराने मैनप पार्क के निशान जो है वो कहां देखे गए थे? न्यू मैक्सिको में। ओके, WHO के महानिदेशक टेड्रोस एब्डेमन जो है वो इथोपिया के हैं। यहां पर है संयुक्त महासभा में कौन सा देश हमेशा पहले बोलता है? ब्राजील पहले बोलता है। ओके, किस देश ने पहली बार हिमालय फिल्म महोत्सव खोला है? और ये खोला है दोस्तों शेरशाह सूरी से, मतलब खोला गया है लद्दाख में। एडीबी के अनुसार भारत की नवीनतम जीडीपी कितनी है? तो 10 है, पहले 11 थी अब 10 कर दी है घटा करके। भारत ने निवेशकों और व्यवसायों के लिए एकल खिड़की प्रणाली नेशनल सिंगल विंडो किसने? कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल ने। जो हमारा वाणिज्य मंत्रालय ने वाणिज्य सप्ताह 20 से 26 सितंबर, क्वेश्चन वही है, ऑप्शन क्वेश्चन बन गया, क्वेश्चन ऑप्शन बन गया, ऐसा भी है इसके अंदर, तभी हमारे क्वेश्चन ज्यादा होते हैं। चेंज मेकर अवार्ड किसको मिला है? तो चेंज मेकर मेरे दोस्तों ये मिला है बांग्लादेश की फेरोज को मिला है। अगला क्वेश्चन है आपका, दोहा में आईडीबीआई सिक्स रेड स्नूकर किसने जीती है? ये दोहा में हुई थी, पंकज आडवाणी ने लगातार दूसरी जीती है। ओके, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में एसडीजी प्रगति पुरस्कार, तो एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल प्रगति पुरस्कार एक ही है, कहां गई हसीना? शेख हसीना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के महासचिव कौन है? तो सिविल एविएशन के महासचिव कौन बनाए गए हैं? राजीव बंसल। कौन है? राजीव बंसल। ठीक है, राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार, ठीक है, तो ये किसको मिला है? यहां पर एसवी सरस्वती को मिला है। ठीक है, जल्दी से बताओ टोटल कितनों को मिला है ये पुरस्कार? नागरिक उड्डयन मंत्री, जिम्मेदार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जो सीधे उड़ के आए थे कांग्रेस से, उसमें एसडीजी प्रगति पुरस्कार में किस नेता को? क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया, पहले लंबा क्वेश्चन करके पूछा, अब यही क्वेश्चन छोटा करके डायरेक्ट पूछ लिया। शेख हसीना सफेद जुल्फों वाली। तालिबान द्वारा संयुक्त राष्ट्र अफगान दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये क्या है? सुहेल शाहीन है, तालिबान ने जिसको नियुक्त किया है। ब्लू फ्लैग प्रमाणन करने वाला ईडन, तो हमारे ब्लू फ्लैग टैग दस को मिला है। ईडन जो है वो पुडुचेरी में है, कहां पे? पुडुचेरी में। ये रहे बाकी सारे, ठीक है। निवेशकों और व्यवसायों के लिए राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली, क्वेश्चन वही है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव पूछ रहा है इस बार। तो ये मेरे दोस्तों क्या है, यह पे single window for approval and clearance, ठीक है, वही क्वेश्चन जो थोड़ी देर पहले पूछा था उसका ऑब्जेक्टिव पूछ लिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना की स्थापना कब हुई थी भैया? सभी को मालूम है, 2017 में की थी, चार साल हो गए दीनदयाल उपाध्याय जी के बर्थडे पर।
केंद्रीय सहकारिता मंत्री एक ही बंदा है अपना, अमित शाह, ठीक है, चलिएगा। The long game how the Chinese negotiate with India, ये मेरे दोस्तों किसने लिखी है? ये लिखी है आप लोगों की विजय गोखले ने। किसने लिखी है? विजय गोखले ने, ठीक है। और आपकी किताब है तीन खान वाली, वो कावेरी ने लिखी है, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा वैश्विक स्वास्थ्य वित्त पोषण के नए राजदूत कौन है? तो ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के सुबह ही पढ़ाया था, गॉर्डन ब्राउन है, यूके वाले गॉर्डन ब्राउन है। रिकॉलिंग रिकॉलिंग रिकॉलिंग, ठीक है। पर्यावरण दिवस, स्वास्थ्य दिवस, पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस 26 को हम मनाते हैं। कब मनाते हैं? 26 को हम मनाते हैं, याद रख लीजिएगा, ठीक है, इंपोर्टेंट है। उसके बाद साथियों the fractured Himalaya how the post shadows, तो फ्रैक्चर्ड हिमालय कहां है? रोए, जिसका फ्रैक्चर हो गया वो रोए, तो निरुपमा रोए, ओके। अगला है परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए, तो परमाणु हथियारों का पूर्ण उन्मूलन भी हम 26 को ही कर देंगे। 2021 पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस का आप लोगों का मेरे दोस्तों थीम क्या थी? तो जब भी आपसे पूछेंगे prioritising environmental health for healthier community, तो प्रायोरिटी दीजिएगा एनवायरमेंटल हेल्थ को हेल्थियर कम्युनिटी के लिए। सरकार के आंकड़ों के अनुसार 31 मार्च 2000 तक सौभाग्य योजना कितने घरों में पहुंच गई है? 2.82 करोड़ तक सौभाग्य योजना पहुंच गई है। चेंज मेकर अवार्ड किसको मिला है? फेरोज को मिला है। दूसरी बार क्वेश्चन पूछा है डायरेक्टली। कैंसर रोगियों के लिए गुलाब दिवस 22 सितंबर, गुलाब और गेंडा दोनों एक ही ना जाति के हैं, गुलाब और गेंडा नेम राशि, राशि मतलब एक है, गुलाब की और गेंडे की, तो 22 को बन जाएगा। एपिडा अधिनियम 1985 में पारित किया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका मेरे दोस्तों, आधार आधारित ई केवाईसी जो होती है ये आप लोगों का क्या है? टेलीकॉम रिफॉर्म है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, आजादी का अमृत महोत्सव, सेलिंग रेंगटा और सेल परेड। तो जब सेल की बात आएगी, सेलिंग की बात आएगी, तो इंडियन नेवी ने की है ये परेड। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दूसरी बार संकेत दिया है इसने, तेईस को है। किस भारतीय ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव 17 एडीजी में एक के रूप में नियुक्त किया है? तो कैलाश सत्यार्थी। तीसरी बार कैलाश सत्यार्थी आए, लेकिन हर बार क्वेश्चन फॉर्मेशन अलग अलग थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डेनमार्क में पर्यावरण शिक्षा में फेडरेशन द्वारा कितने भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग? तो 10 भारतीयों को ब्लू फ्लैग, 8 को वापस से मिला है और 2 नए जुड़े हैं। सबसे बड़ा मनोरंजन उद्योग जी एंटरटेनमेंट ने किसके साथ में किया है? सोनी के साथ में। पुनीत गोयनका। क्वेश्चन तीसरी बार अलग तरीके से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोवलम उन दो तटों में है, तो ईडन मैंने पूछ लिया था, अब मैं कोवलम पूछना चाह रहा हूं, तो कोवलम तमिलनाडु का है दोस्तों। बीजिंग, जैसे गोल्डन बीच उड़ीसा वाला है, बीजिंग में शीतकालीन और इनके लिए आदर्श वाक्य टुगेदर फॉर शेयर्ड फ्यूचर, याद रख लीजिएगा। विश्व नदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व नदी दिवस जो है फोर्थ संडे, जबकि 4 नवंबर को हम क्या मनाते हैं? गंगा का दिवस, नेशनल रिवर डे।
ठीक है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास पंचायती राज संस्थान कहां पर है मेरे दोस्तों? तो कल परसों ही पढ़ा था, ये हैदराबाद में है आप लोगों का। कहां है? हैदराबाद है। अगला क्वेश्चन है, विश्व फार्मासिस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो फार्मासिस्ट हमने 25 को मना लिया था। अंत्योदय दिवस, दीनदयाल उपाध्याय का बर्थडे, ये भी हमने 25 को मना लिया था। दुनिया के सबसे ऊंचे इलेक्ट्रिक वाहन, एक रिकॉर्ड बनाना है आप सभी लोगों ने, मैं पहले ही पेपर आउट कर रहा हूं, 15 सेकंड का टाइम दूंगा, पोल लूंगा, किस पर? ऐप पर। और मैं चाहता हूं कि हर कोई बच्चा सारे क्वेश्चन ठीक करे, हर कोई बच्चा उस दिन पोल में सारे क्वेश्चन ठीक करे। मतलब हमारा फाइनल रिजल्ट जो रहे वो हर किसी बच्चे के 95% से ज्यादा क्वेश्चन सही रहे। क्वेश्चन देखो पहले ही आपके सामने है, अगर ऐसा हो गया तो ये वाकई में बहुत शानदार होगा। हर किसी के 95% से ऊपर क्वेश्चन सही रहेंगे जब हम इसको करेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक वाहन चार्जिंग सबसे ऊंचा हिमाचल में है, अनुराग ठाकुर ने किया था। अंत्योदय दिवस किस भारतीय नेता की है? दीनदयाल उपाध्याय कहीं दिख रहा है, ये रहा। अगला क्वेश्चन है आपका, प्राइवेट स्पेस नामक एक नया स्टार्टर मेरे दोस्तों, जो प्राइवेट स्पेस नामक एक नया स्टार्टर हमारा किसने किया है? स्टीव ने किया है, को फाउंडर है, ठीक है। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय सेना ने 26 से 29 सितंबर तक विजय संस्कृति महोत्सव, 50 साल पूरे हुए थे ना कोलकाता वाली के, उसके बांग्लादेश वाली के। वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे की थीम मेरे दोस्तों क्या थी? Pharmacy always trusted for your health. अगला क्वेश्चन पढ़ो और आंसर करो, मैं थोड़ा सा पानी पी लूं तब तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़ो और आंसर करो। क्वेश्चन क्या है? Digital healthy card, Aadhaar card है, ठीक है। आधार कार्ड 14 डिजिट का, मतलब आधार कार्ड है और 14 डिजिट का हेल्थ आईडी कार्ड है, ठीक है। चलेगा। 10,000 रन बनाने वाला कौन है? चीकू चीकू विराट कोहली, ठीक है। अगला है क्रिप्टो करेंसी पर प्रतिबंध, छीना छीना, ओके। जर्मनी की पहली महिला चांसलर एंजेला मार्केल। मोइन अली ने संन्यास ले लिया, कहां के थे? इंग्लैंड के, ठीक है। ACON नामक इलेक्ट्रॉनिक वाहन के लिए ARAI ने बनाया है, याद रख लीजिएगा। किस राज्य ने हाल ही में ऑनलाइन गेम्स ऑफ चांस को प्रतिबंधित कर दिया है? कर्नाटक ने प्रतिबंधित कर दिया है, ठीक है। चलिएगा फटाफट से अगला क्वेश्चन आपका मेरे साथियों, इस क्वेश्चन का आंसर करो, तब तक मैं एक चीज देखता हूं कि कितनी स्लाइड हमारी हुई है एक घंटे के अंदर, ठीक है। तो यहां पर जल्दी से बता दो फटाफट से, सभी साथी जुड़ जाओ और लाइक वाइक कर दो। आप इसका आंसर बताओ जल्दी से।
Monthly current affair है ये सितंबर वाला ना, ठीक है। चलिएगा, यहां पर आप लोगों का जो है बहुत शानदार चल रहा भाई हमारा काम, ठीक है। तो यहां पर हमारी पता है कितनी स्लाइड हो गई है, 233 स्लाइड हो गई, 233 स्लाइड, मतलब 233 स्लाइड, 243, 33 स्लाइड हमने कर ली है, ये 234वीं स्लाइड है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस आपका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है। उसके बाद दोस्तों फटाफट से फसाई ने मेरे दोस्तों सीमित कर दिया है किसको, 2% तक, फैट को 2% तक सीमित कर दिया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 76 का विषय क्या था, बिल्डिंग रिसाइलेंस थ्रू होप, ये विषय था आप लोगों का। सुप्रीम कोर्ट द्वारा प्रमाणित प्रतियों के अदालत में जेलों को स्थानांतरित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जेलों के लिए फास्टर शुरू किया, सुप्रीम कोर्ट का फास्टर याद होगा आपको, ठीक है। दोस्तों पर्यटन दिवस 27 को है, पर्यटन दिवस, आ जाओ फटाफट से, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। रक्षा मंत्रालय सी टू नाइन फाइव के कितने लेगा, 56 लेगा, 40 बनाएगा, 16 बने बनाए लेगा, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है आपका, रूसी ग्रैंड प्रिक्स, सोवी ग्रैंड प्रिक्स है किसकी, लुइस हैमिल्टन की। दोस्तों धोखा, घोषित धोखाधड़ी ऋण की राशि क्या है 2020-21 में, जो हमारी क्या है 1.37, ठीक है। तो हाल ही में किस मंत्रालय ने अंत्योदय दिवस पर 75 विकलांग उम्मीदवारों को हुनरबाज पुरस्कार, तो हुनरबाज पुरस्कार किसने दिया है भैया, यह है रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री ने दिया है, ठीक है। चलिएगा ज्योति सुरेखा मेरे दोस्तों अभी 3 मेडल सिल्वर के कहां पे हैं, ये आर्चरी में है, ठीक है। कहां की है ज्योति सुरेखा, वहां की विजयवाड़ा की, ठीक है। पर्यटन दिवस का विषय क्या था, tourism for inclusive growth, tourism for inclusive growth, याद रख लीजिएगा। केवीआईसी ने तुषार सिल्क यार्न प्रोडक्शन, तो ये उड़ीसा में है सिल्क यार्न प्रोडक्शन, ठीक है। दोस्तों भारतीय स्टार्टअप और उद्यमी में प्ले प्लेनिटेरियम इनोवेशन चैलेंज जो है इसको शुरू करने वाला कौन है, हमारी electronics and IT ministry Ashwini Vaishnaw है, बहुत बढ़िया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन से संबंध प्रशांत महासागर ने अंतरराष्ट्रीय जो आपका जो न्यायालय है उसका रुख किया, तो बनातू ने अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का रुख किया है, ये आप लोगों का है साथियों, ठीक है। ये रहा हमारा, कहां गया बनातू, ये रहा हमारा बनातू, ठीक है। उसके बाद है कौन सी संस्था भारत में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म, तो डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म जो है directorate of civil aviation, civil aviation ministry का पार्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोगों का जल्दी है, किस राज्य ने खीरा को भौगोलिक टैग दिया है भैया, नागालैंड ने खीरा को भौगोलिक टैग दे दिया। विश्व नदी दिवस का विषय क्या था, वाटरवेज इन अवर कम्युनिटी, ठीक है।
कमला भसीन कौन थी? वुमेन राइट एक्टिविटीज थी कमला भसीन, आप सभी को याद है, ठीक है। चलिएगा, ये सारी चीजें क्लियर हो गई आपको। परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? दस बजे का वेट कर रहे हैं, ठीक है, दस बज चुके हैं, आपकी क्लास होगी मैं जानता हूं। परमाणु हथियारों के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या है? एक चीज मैं आपको बताता हूं, छब्बीस, अब सुनो मेरी बात ध्यान से, कल से साइंस की क्लास स्टार्ट होगी ना, समझ सकता हूं। कल से मैं आपको एक चीज बताता हूं, कल से सुन लो ध्यान से, थोड़े दिन एडजस्ट करना पड़ेगा। कल से हम नौ बजे शुरू करेंगे और कल से नौ दो ग्यारह करेंगे, तो करंट अफेयर का नौ दो ग्यारह कल से करेंगे, ठीक है। तो कल से हर रोज हम करंट अफेयर का नौ दो ग्यारह, कल लंबी क्लास होगी, कल तो बहुत लंबी होगी, लेकिन बाकी दिन नौ दो ग्यारह करेंगे ताकि पंद्रह अक्टूबर तक नौ महीने कंप्लीट हो जाएं, पंद्रह अक्टूबर तक नौ महीने कंप्लीट हो जाएं, ठीक है। तो ये कल यहां तक आपका हो चुका है, आधा सितंबर कंप्लीट है, आधा सितंबर हम कल परसों में कर लेंगे, ठीक है। चलिएगा, पीपीटी अभी आपको मिल जाएगी, हर रोज नौ दो ग्यारह नौ दो ग्यारह, लाइक कर देना, ठीक है। मैं समझ सकता हूं एक घंटे से ज्यादा आप नहीं कर पाते हो, कोई बात नहीं, लेकिन करंट अफेयर का नौ दो ग्यारह जरूरी है, ठीक है। तो करंट अफेयर का नौ दो ग्यारह जो है वो जरूरी है, आप इसको ध्यान में रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। कोई डाउट है तो मुझे यहाँ पे आप लोग बता सकते हैं। बाकी ज्यादा स्लाइड नहीं बची, अब सौ बची है इसकी, पीपीटी अभी दे दी जाएगी आप सभी लोगों को, ध्यान में रख लीजिएगा इसको, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए सेशन था मेरा, अगर पसंद आया हो मेरे साथियों तो क्या कर देंगे, लाइक कर देंगे। ये आपका शेड्यूल है। जय हिंद है, जय भारत, ठीक है। चलिएगा, थैंक यू सो मच।